प्रधान मंत्री नरीन मोधी 27 जुन को भुपाल आए और अलग-अलग राज्यों के लिए 5 वंदे भरत एक्सप्रेस ट्रेने लॉंच की उन्होंने भाजपा के 10 लाग बूत कारिकरताओं को भी संबोधित किया और देश भर में युनिफॉर्म सिविल कोर्ट जल्द लागो करने की वकालत की पी-एम ने कहा युनिफॉर्म सिविल कोर्ट पर लोगों को भड़काया जा रहा है पसमांदा मुस्लिम राजनीती का शिकार हुए है एक घर दो कानूनों से नहीं चल सकता बीजे पी ये भरम दूर करेगी प्रधान मंतरी के इस बयान के बाद कॉंग्रेस ए आई एम आई एम चीफ असुद्दिन ओवेसी समय त्विपक्ष के कई निताओं ने इसे मुख्य मुद्दों से ध्यान भटकाने वाला बताया UCC की चर्चा के बीच देर रात मुस्लिम पर्सनल लॉब बोर्ड ने इमर्जेंसी मिटिंग बुलाई तीन घंडे तक चली मिटिंग में बोर्ड ने UCC के प्रस्तावित कानून का विरोत करने का फैसला किया वर्च्वल मिटिंग के दोरान AIM PLB के अध्यक्ष सेफुल्ला रह्मानी इसलामिक सेंटर आफ इंडिया के अध्यक्ष और AIM PLB मेंबर मुलाना खालिद रशित फरंगी महली AIM PLB के वकिल सहित अन्य लोग मुझूद थे मुलाना खलिद रशित ने कहा हमने एक ट्रॉफ तयार किया है जिसमें शरियत कानूनों का जिक्र है उसे जल्दी लोग कमिशन को भेजा जाएगा हम लोग कमिशन के सामने अपना पक्ष प्रभावी ढंग से रखेंगे हर बार चुनाव आने से पहले राजनेता UCCC का उठाते हैं 2024 चुनाव से पहले एक बार फिर इसे जिन्दा किया जा रहा है समान नागरिक कानून को लेकर लोग कमिशन एक रिपोर्ट तयार कर रहा है रिपोर्ट बनाने के लिए कमिशन ने UCCC पर आम जंता की राए भी मांगी है मुसलिम मौल्वियों की संस्था जे UCC पर इस तरह सरवजनिक रूप से बयान देने से पहले उन्हें लौ कमिशन से बाचित करनी चाहिए थी AIMM के चीफ और हैदराबत के सांसद असुद दिन OVC ने भी यूनिफॉर्म सिविल कोट को लेकर प्रदान मंत्री नरीन मोधी पर निशाना सादा उन्होंने कहा जब प्रदान मंत्री UCCC पर बात करते हैं तो वो हिंदू नागरिक सैंता का जिक्र करते हैं OVC ने आगे कहा भारत के प्रदान मंत्री अनुच्छेत 29 को नहीं समझते हैं UCCC के नाम पर देश को विविदता को कैसे चीना जा सकता है वही सपा सांसद S.T. हसन ने कहा हम हदीश की हिदायते नहीं छोड़ सकते सविदान हर वेक्ति को अपने धर्म का प्रचार करने का अधिकार देता है ऐसे ही बने रहे हैं राजनमा दुनिया के साथ दह लेगा